बेहद दुखद समाचार, माँ झंडे वाली के लाडले आदरणीय श्री Narendra Chanchal जी हम सबको छोड़कर चले गए। नहीं रहे भजन सम्राट Narendra Chanchal. चलो बुलावा आया है, ओ जंगल के राजा मेरे मैया को लेके आजा जैसे भजनों से लोगों के दिलों में राज करने वाले भजन सम्राट Narendra Chanchal का 80 साल की उम्र में निधन हो गया। बता दें कि नरेंद्र पिछले लंबे समय से बीमार चल रहे थे, तो वहीं पिछले तीन दिनों से उनका इलाज दिल्ली की अपोलो अस्पताल में चल रहा था। उन्होंने आज दोपहर करीब बारह बज के पंद्रह मिनट में अपनी अंतिम सांस ली। आपको बता दें हम कि उन्होंने कई प्रसिद्ध भजनों के साथ हिंदी फिल्मों में भी गाने गाए हैं। वहीं दूसरी तरफ Narendra Chanchal के निधन की खबर सामने आने के बाद बॉलीवुड और उनके फैंस शौक में हैं। जैसे कि आप भी जानते ही होंगे, Narendra Chanchal वो नाम है जिन्होंने माता के जगराते को अलग दिशा दी थी। उन्होंने न सिर्फ शास्त्रीय संगीत में अपना नाम बनाया बल्कि लोगों की दिल जीत लिया। Narendra Chanchal ने बचपन से ही अपनी माँ कैलाशवती को माता रानी के भजन गाते हुए सुना और माँ के भजनों को सुन सुनकर उन्हें भी संगीत में रुचि होने लगी। बता दें कि Narendra Chanchal की पहली गुरु उनकी माँ थी। इसके बाद चंचल ने प्रेम त्रिखा से संगीत सीखा, फिर वो भजन गाने लगे थे। आपको बता दें कि बॉलीवुड में उनका सफर राज कपूर के साथ शुरू हुआ। फिल्म बॉबी में उन्होंने बेशक मंदिर मस्जिद तोड़ो गाया था और इसके बाद उन्होंने कई फिल्मों में गाने गाए, लेकिन उन्हें पहचान मिली फिल्म आशा में गाए माता के भजन चलो बुलावा आया है से, जिसने रातों रात उन्हें मशहूर बना दिया। सबसे बड़ी बात तो ये है कि हाल ही में Narendra Chanchal ने कोरोना को लेकर एक गाना गाया था जो काफ़ी वायरल हुआ था। माता वैष्णो देवी को लेकर उनकी खास आस्था थी। साल उन्नीस सौ चौवालीस में लगातार माता वैष्णो देवी के दरबार में आयोजित होने वाली वार्षिक जागरण में हाजिरी लगाते थे वो, लेकिन इस बार कोरोना की वजह से ये संभव नहीं हो पाया और आज नरेंद्र जी हमारे बीच में नहीं रहे।
रोचक खबरों के लिए यूं ही जुड़े रहें हमारे साथ और हाँ, हमें सब्सक्राइब करना ना भूलें। नीचे दिए बेल आइकन को जरूर।